To back Bsic Mathematics में आपको एक बार फिर से खुश आमदीद करते हैं। और Bsic Mathematics के हवाले से जो हम लेक्चर डिलीवर कर रहे हैं वन बाय टू वन, तो आज हमारा लेक्चर है नाइन, वह है नंबर सिस्टम। इस नंबर सिस्टम में हम सीखेंगे कि decimal, binary, octal, hexadecimal को जो आपस में जो है कन्वर्ट कैसे करते हैं। डेसिमल क्या है, बाइनरी क्या है, ऑक्टल क्या है, हेक्साडेसिमल क्या है, ठीक है। रूल ऑफ कन्वर्जन वो भी सीखेंगे, और डेसिमल्स, बाइनरी, ऑक्टल और हेक्साडेसिमल की जो हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन भी सीखेंगे, ठीक है। मगर सबसे पहले जो हम फोकस करेंगे कि नंबर सिस्टम को है, डेसिमल को बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करें, बाइनरी को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करें, ठीक है। तो आइए लेक्चर की तरफ चलते हैं, मगर एक बार फिर से वही जो कहानी दोहराते हैं कि सब्सक्राइब कर लो थर्टी सेवन लर्नर को, चैनल को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। हम बस सिर्फ इतना ही चाहते हैं आपसे। BPS 5 to 15 की है जो टेस्ट जो करंटली जो चल रही है उनके हवाले से जो है इंतहाई अहम टॉपिक है, जो हम स्टार्टिंग से हमारा जो लेक्चर जो है अपलोड किए हुए हैं आप देख सकते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। रूल्स ऑफ decimal के जो है वो उसमें बहुत ज़्यादा व्यूज़ मिल रही है, बहुत बढ़िया जो है हमने वो लेक्चर डिलीवर करके सेंड किया हुआ है। उसके अलावा आर्टिकल भी जो है हमने सेंड किए हैं ताकि आप एरर, एरर और जो डिटेक्शन में जो क्वेश्चन आते हैं वो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलते हैं नंबर सिस्टम में। फर्स्ट ऑफ ऑल हम सीखेंगे बाइनरी टू decimal. बाइनरी को डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, मगर एक बार फिर से वही कहानी स्टार्टिंग वाली कहानी दोहराएंगे कि क्या क्या है, उनका मकसद क्या है। अब डेसिमल थोड़ा ध्यान से देखें, एंड डेसिमल्स, डेसिमल्स का जो है बेस होता है टेन, ठीक है। अब न्यू पेज पर हम थोड़ा जाते हैं। अब देखें डेसिमल में जो है हमारे पास, अब डेसिमल में जो नंबर यूज होते हैं हमारे पास one two three four five six seven eight और नाइन, नाइन तक जो है डेसिमल में नंबर हमारे यूज होते हैं, ठीक है। लेट सपोज करते हैं ये हमारे पास जो है नंबर आ गया, ठीक है, वन टेन मतलब टेन बेस इसका जो टेन है ये डेसिमल है। डेसिमल को बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, ये हो गया डेसिमल में। अगर ये नंबर आ जाए, ठीक है, तो आप समझ लें कि ये नंबर जो हैं ये हमारे पास decimal फ्रैक्शन है, ठीक है, सॉरी फ्रैक्शन नहीं decimal नंबर से, ठीक है।
उसके बाद जो है बाइनरी का बाइनरी का जो है सिस्टम है, हमारे बाइनरी जो है उसमें हमारा बेस है टू, ठीक है, बाइनरी में बेस टू है। अब बेस टू का मकसद क्या है कि इस बेस टू का मकसद ये है कि इसमें बेस टू है तो इसमें जो नंबर्स होंगे हमारे पास वो ज़ीरो और वन होंगे, ठीक है। सॉरी decimal में ज़ीरो मैंने नहीं दिया, ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। जो है डेस जो बाइनरी में हमारे पास जो नंबर यूज़ होंगे वो जस्ट ज़ीरो और वन, ठीक है, ज़ीरो और वन की कहानी होगी इसमें, ठीक है। बाइनरी में इसका base let suppose one zero one zero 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 का बेस टू है, ठीक है। अब हम पहचानेंगे, हम ये मालूम करेंगे कि ये जो one zero one zero zero है इसमें कौन सा नंबर छुपा हुआ है, ठीक है, वही सीख रहे हैं, ठीक है। ये तो बाइनरी लैंग्वेज है जो हम कंप्यूटर में यूज़ करते हैं। कंप्यूटर में जो जो सिर्फ यही जो है लैंग्वेज जो है समझता है कंप्यूटर, ठीक है। मगर वो कोडिंग दी हुई है उसके थ्रू ये समझता है कि ये इंग्लिश का वर्ड लिखा हुआ है, ये हिंदी है, ये ट्वेंटी फोर नंबर है या ट्वेंटी सिक्स नंबर है। वो जो सिस्टम एक डेवलप है आपको पता है, ठीक है। बाइनरी में ज़ीरो और वन ही डिजिट होते हैं, उनसे ज़्यादा नहीं होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है हमारे पास ऑक्टल, ऑक्टल बोलते हैं एट को, ठीक है, बेस एट वाले को बोलते हैं ऑक्टल, ठीक है। अब ऑक्टल में बेस एट है तो मकसद बेस एट है तो इससे जो है कम नंबर होंगे, मतलब सात तक, one two three four five six seven, ठीक है, जीरो। इसमें जो है इसमें सिर्फ और सिर्फ यही नंबर होंगे हमारे, one two three four five six seven eight तक होंगे, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। ज़्यादा होंगे तो मतलब ये है ही नहीं, ऑक्टल नंबर्स है ही नहीं, ठीक है। वन टू थ्री फोर, ये बेस इसका जो है एट है ऑक्टल का, ठीक है। उसके बाद है हेक्सा decimal. अब हेक्सा decimal का जो है बेस है वो सिक्सटीन है, ठीक है। इसका जो हेक्सा का जो है बेस क्या है हमारे पास, जो हेक्सा है इसका जो बेस है हमारे पास इसका एट है, हेक्सा का जो है सिक्सटीन है, ठीक है। आज हम सीखेंगे कि बाइनरी को decimal में कैसे कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। ये बाइनरी है, इस बाइनरी को ये जो है हमारे पास numbers one zero one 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 one, ठीक है, ये हमारे पास है बाइनरी, इसको हमने कन्वर्ट करवाना है decimal में। decimal में कन्वर्ट करने के लिए आपको सबसे ज़्यादा पहले क्या करना पड़ेंगे कि जो भी डिजिट्स हैं उनको मल्टीप्लाई करने हैं बेस टू से, ठीक है, जो बाइनरी का जो बेस टू उनसे, ठीक है। वन मल्टीप्लाई बाय टू, ठीक है, प्लस उसके बाद zero, zero multiply by two plus one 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 multiply by two. अब इसमें हम पावर देंगे, ठीक है, पावर जो है डेसिमल में ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, पावर देंगे, जो हमारा बेस है उन पर हम क्या करेंगे, पावर देंगे, वन ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब लास्ट वाला नंबर ये है जो हम वंस, ठीक है, जो है मैथमेटिक के हवाले से ये वन से, ठीक है, वन से स्टार्ट करेंगे, ठीक, इस पर zero one two three four five, ठीक है। तो जो है इसका जो है टू के ऊपर पावर जो हमारे पास ज़ीरो, ज़ीरो के बाद क्या देंगे, वन पावर, फिर टू पर हम क्या देंगे, टू पावर, फिर टू के ऊपर क्या आएगा, वन टू थ्री पावर, फिर थ्री के बाद फोर पावर टू पर, उसके बाद क्या है फाइव, ठीक है, फाइव। अब आपको पता है कि पावर को हम कैसे सोल्व करते हैं, you know very well, ठीक है, मगर बता देता हूं मैं आपको कि पावर को हम जो है किस तरीके से जो है सोल्व करते हैं, ठीक है। अब पावर को सोल्व करने के लिए एक तरीका है, अगर किसी भी नंबर के ऊपर पावर फाइव, ठीक है, सॉरी टू है, थ्री है, या थ्री के ऊपर पावर टू है, या टू के ऊपर पावर फोर है, तो उनको कैसे सोल्व करते हैं। अब थ्री के ऊपर पावर टू है, इसका मतलब है थ्री टू टाइम मल्टीप्लाई होगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है। फाइव के ऊपर पावर टू है मतलब फाइव टू टाइम मल्टीप्लाई होगा। टू के ऊपर पावर फोर है मतलब two four time multiply, two multiply by two multiply by two multiply by two, ठीक है, ये फोर मतलब टू फोर टाइम मल्टीप्लाई होगा, two to the four, four to the eight, eight to the sixteen. इसका आंसर, राइट आंसर क्या है, टू के पर ऊपर पावर फोर का मतलब सिक्सटीन है, ठीक है। फाइव के ऊपर पावर टू का मतलब फाइव फाइव द ट्वेंटी फाइव है, थ्री के ऊपर पावर टू का मतलब है थ्री थ्री द नाइन, ठीक है। तो यही कहानियाँ हैं, यही वो है वर्ड्स, यही वो जो प्रॉब्लम्स जो हम सोल्व कर रहे हैं, ठीक है। लेट्स सपोज स्टार्ट यहाँ से करते हैं। अब टू के ऊपर पावर क्या है, फाइव है। टू के ऊपर पावर फाइव का मकसद क्या होता है, टू के ऊपर पावर फाइव का जो है मकसद होता है, टू के ऊपर पावर फाइव है हमारे पास, ठीक है, तो मतलब टू फाइव टाइम क्या होगा, मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, five, two to the four, four to the eight, eight to the sixteen, sixteen to the thirty two, ठीक है। अब वन को हम थर्टी टू से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो थर्टी टू ही आएगा ऑफकोर्सली, ठीक है, थर्टी टू प्लस ज़ीरो टू के ऊपर पावर फोर है, ठीक है, टू के ऊपर पावर क्या है, फोर है, मतलब टू जो है फोर टाइम मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, two to the four, four to the eight, eight to the sixteen, ठीक है। अब ज़ीरो मल्टीप्लाई बाय सिक्सटीन, आपको पता है कि ज़ीरो को किसी भी चीज़ से, किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे जवाब इसका ज़ीरो आएगा ऑफकोर्सली, ठीक है, ज़ीरो, ठीक। उसके बाद प्लस टू के ऊपर पावर थ्री है, ठीक है, तो टू को हम थ्री टाइम मल्टीप्लाई करेंगे, two to the four, four to the six, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या आया हमारे पास, वन को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के, सिक्स से, तो वन सिक्स द सिक्स, ठीक है, प्लस उसके बाद टू के ऊपर पावर टू है तो two to the four, one को मल्टीप्लाई करेंगे फोर से, प्लस तो वन फोर द फोर, ठीक है। और टू के ऊपर पावर वन है तो क्या आएगा हमारे पास, टू के पावर वन है तो मकसद वही एक मरतबा द, ठीक है, वन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से तो टू ही आएगा हमारे पास, ठीक है। अब देखें टू के ऊपर पावर ज़ीरो का मकसद क्या होता है, आपको पता है होना चाहिए, वन होता है, ठीक है। ये हमेशा बात ज़हन में रख लें कि अगर किसी भी पावर के ऊपर जो है, किसी भी नंबर के ऊपर पावर ज़ीरो है तो वो एग्जैक्टली वन के बराबर होता है, ठीक है। तो plus one multiply by one, ठीक है, तो वन वन द वन, ठीक है। अब देखो थर्टी टू आया, ज़ीरो को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई किया, जवाब ज़ीरो आएगा। वन को सिक्स, वो सॉरी, वन को सिक्स, सिक्स से जो है मल्टीप्लाई किए, वन सिक्स दस सिक्स आया। वन को फोर से मल्टीप्लाई किया हमने तो फोर, वन को टू से टू, वन को वन से तो ऑलरेडी वन, ठीक है। अब इनको प्लस करेंगे, थर्टी टू और सिक्स कितने हो गए, थर्टी एट, ठीक है। थर्टी एट, थर्टी एट में फोर ऐड करेंगे कितने हो गए, फोर्टी टू, फोर्टी टू और two, forty four, forty four and one, forty five. मतलब राइट आंसर क्या आया हमारा, फोर्टी फाइव डेसिमल में। हमने बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट किया है, ठीक है। तो वीडियो बहुत लंबी हो रही है तो यहीं हम फिनिश करते हैं। नेक्स्ट पार्ट बाइनरी को जो है ऑक्टल में और हेक्सा decimal, sorry decimal में हम आपके लिए लेक्चर लेके आएंगे, ठीक है। तो thank you for watching, please subscribe करें, हमें कमेंट करें।